नमस्कार दोस्तों, ये कुछ फ्रॉड्स हैं स्कैम को दो या तीन तरीकों से किया जाता है कुछ ब्रोकिंग एप से, कुछ फेस्बुक में डारेक्ट एड चला के आपको टेलिग्राम या वाथसेप ग्रॉप में एड करवा के इस स्कैम को कैसे अंजाम दिया जाता है और आप कैसे इस से बत सकते हैं इस स्कैम को मेजर ली दो तरीके से किया जाता है पहला किसी ब्रोकर, किसी जाने पहचाने ब्रोकर के नाम से उनकी अप्स बनाना नकली apps बनाना, नकली websites बनाना, नकले Facebook page बनाना और उसके उपर ads रन करना और दूसरा किसी जाने पेचान influencer या investor के नाम पे Facebook page बनाना और उस page पे उनके चहरा दिखा के ads रन करना और Facebook ads को जातर 40 साल से 60 साल की उमर दराज के उपर रन कहराता है क्योंकि ये जो segment होता है एज का men और women दोनों के पास पैसे की कमी नहीं होती समझ की कमी होती है towards technology This is a vulnerable group और ये vulnerable group जालतर Facebook consume करता है Instagram, Twitter, LinkedIn या YouTube के comparison में अब इस scam के modern sovereignty को समझने की कोशिश करते हैं अच्छे इस website को देखिए, Angel One नाम का एक prominent broker है, listed company है उसकी ये website है, उसका ये homepage है और अब ये website देखिए, ये angelonealgo.com ये website देखने में, उसका logo भी देखने में almost angel जैसा ही दिखता है लेकिन actual में ये Angel One का नहीं है इसमें local contact number दिये गए है, अलग से email ID, domain दिया गया है सब कुछ बहुत सोच समझ के किया गया है अचा अब ये देखिए, ये Fires की website है Fires भी एक discount broker है, बैंगलोर वेस्ट कंपनी है अब इस website को देखिए, ये homepage है इसका और अब ये देखिए, firesapps.com इंटरेस्वीं बात ये है कि इंटरनेट पे आप ये अराम से चेक कर सकते हैं कि कौन सा website domain का ओनर कौन है, किसने खरीदा है अब अगर आइंजल की website है, तो ओनर एंजल ही होंगे जैसे गर मैं एंजल वान की website का domain ओनर ठूणने की कोशिश करूँगा तो मुझे यहाँ पे एंजल ब्लोकिंग लिमिटेट दिखाई देखिए तो मुझे यहाँ पे clarity मिल जाती है कि यह एंजल वान की website है लेकिन अगर मैं वही website angel1algo.com सर्च करने की कोशिश करता हूँ तो मुझे यहाँ पे कोई और ही दिखता है कोई रागव गुरजर जो के इंदौर से है मध्या प्रदेश, postal code है, phone number भी है, email ID भी एंजल की ऐसी एक और fake website है angel-1.in जिसके बारे में कुछ लोगों ने शिकायत भी की थी इनके और भी कोई Tamil Nadu's हैं लेकिन उन्हें अपनी privacy को block कर रखा है बट ये clear है कि ये angel-1 की website नहीं है उसी तरीके से अगर मैं Fires की website को सर्च करूँगा तो Fires की website most likely Bangalore की company है तो Fires Securities के अंडर आती है जैकिन FiresApps.com को कर सर्च किया जाए तो यहाँ पर Fires नहीं दिखाई देगा जैकिन यहाँ पर कोई American number है, address दिया गया है most likely यहाँ पर भी details को private किया हुआ है और बासें website की नहीं है angel-1 ने कुछ दिन पहले अपना notification जारी किया email के थूँ अपने clients को बताया कि देखिये market में angel-1 की website angel-1 की mobile app जैसे देखने वाली कुछ और नाम से almost similar नाम से mobile apps install करवाई जा रही है और बताया गया था उस notification में कि आपको किस तरीके से angel-1 और बाकी app से differentiation करके रखना है किसी और app को अगर आप install करके अपना नुकसान करवाते हैं तो उसमें angel-1 की जमेवारी नहीं बनेगी अब इन fake apps को जब आप phone पे download करते हैं तो इसमें आपको investment करने के लिए बोला जाता है इस investment में आप से पैसा डलवाया जाता है आप पैसा डालते हैं और आपको return भी दिखाये जाता है 10,000 डाला 20,000 दिखने लग गया आप withdrawal करते हैं withdrawal हो जाता है इस लालच में आके आप निया पैसा डालते है में इंसान अपना पुराना पैसा रिकवर करने के चक्कर में नया बहुत सा पैसा डालता है जैसे कि थाने शहर में रहने वाले च्छालिस साल के स्टॉक ट्रेडर के साथ हुआ जहां पे उनको कहा गया कि आपको एक वाट्साप ग्रूप में आड़ किया जाएगा और यह वाट्साप ग्रूप एक अमेरिकन और एक इंडियन कंपनी का जॉइंट वेंचर है इसमें आपको बहुत बढ़िया रिटर मिल सक अब यह वाला पैसा एक कभी निकाल नहीं पाए और ऐसा ही कुछ गुरूप के साथ हुआ जहां पे उनको एक वाट्साप गुरूप में एक अब बताई गई उस एब को इसमें करीब 50,000 पे डाले कहा गया कि इसमें आप से आइप पैसा लगवाएंगे उनका 50,000 एकदम से 3,19,000,000 रुपे दिखने लग गया इस चक्कर में आके डॉक्टर साहब ने करीब 1,36,000,000 रुपे डाल दिये और वो पैसा आज भी और निकाल नहीं पाए अब यह समझने की कोशिश करते हैं कि यह वाट्सेप गुरूप का मॉटर सपरेंडी क्या है किस तरह से इस वाट् अब इन गुरूप का नाम था C31 LSE BSE Stock Market Elite Alliance एक और गुरूप का नाम था JP Think Tech 9 एक गुरूप में करीब 380 लोग थे और दूसरे गुरूप में करीब 332 अब इन गुरूप में क्या किया जाता है जब एक साइजेवल नंबर ओफ पीपल इस गुरूप में एड़ हो जाएंगे और इन स्टॉक्स में हर एक स्टॉक में 20-30% का अफट मोमेंट हो सकता है ये गुरूप आपके लिए बिल्कुल फ्री है इसमें इंट्राडे ट्रेडिंग करवाई जाएगी आपको स्टॉक्स के लावा कोई मैसेज नहीं डालने हैं कोई अड़ूटाइजमेंट नहीं करन हैं और उन फॉन नंबर से एक के बाद एक मैसेज करवाई जाते हैं कि शुक्रिया आपने हमें इस ग्रूप में एड़ किया आज की टिप्स बताईए मैं कहां पर पैसा कमा सकता हूँ प्लीज बताईए मार्केट गिर रही है क्या मैं पैसा बना सकता हूँ मैं एक बिगिन बाकी लोग जैनुइनली अपने सवाल पोच रहे हैं और हो सकता है कि इनको भी प्रॉफिट हुआ तो मुझे भी होगा फिर आपको मिलती है पहली टिप इस टिप में आपको पर्चेस प्राइस बताया जाता है कितने पर प्राइस पर खरीदना है कब बेचना है कितने दिन सीधे सीधे टेडिंग करके बड़िया मनाफा कमास है और फिर आगे चलके आप जैसे कि पहले बताया लालच में आके जब बड़ा कैपिटल लेकी आएंगे तो आपकी जोराइडी को ब्लॉक कर दिया जाएगा उस एप को आप इस्तिमाल नहीं कर पाएंगे उस वेबसाइ गरूप का अबजेक्टिव पूरा हो जाता मतलब क्रियेटिविटी इनोवेशन का इस तरीके से इस्तिमाल करके किस तरह से लोगों को स्कैम किया जा सकता है उनके साथ फ्रॉड किया सकता है ऐसी सैंकरों ही खबरे हैं I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका और आप टेक की बेसिक इंफोर्मेशन जानते हुए अपने आपको बचा सकते हैं अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया